बॉलीवुड एक्टर विक्की कौशल और कटरीना कैफ काफी वक्त से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। हालांकि दोनों ने कभी ऑफिशियल तौर पर इसे कंफर्म नहीं किया है, लेकिन कई मौकों पर दोनों को साथ में स्पॉट किया जाता है। इतना ही नहीं, ऐसे कई मौके आए हैं जब दोनों की डेटिंग की खबरों को बढ़ावा मिला है। लेकिन अब जो खबर सामने आ रही है उसे सुनकर सभी को एक सरप्राइज जरूर मिल रहा है। दरअसल दोनों को लेकर कहा जा रहा है कि विकी और कटरीना ने सगाई कर ली है। सोशल मीडिया पर कई ऐसे पोस्ट वायरल हो रहे हैं कि विक्की और कटरीना का रोका हो गया है। दोनों ने गुपचुप तरीके से इस सेरेमनी को अंजाम दिया है। बॉलीवुड गलियारों में इस खबर से खलबली मच गई है। वहीं अब कटरीना की team ने इस मामले पर चुप्पी तोड़ी है। ये तो सभी जानते हैं कि कटरीना ने हमेशा अपनी पर्सनल लाइफ को प्राइवेट रखने की कोशिश की है, लेकिन वो ऐसा करने में नाकामयाब ही रही हैं। अक्सर उनके relationship को लेकर कुछ न कुछ अफवाहें सुनने को ही मिल जाती हैं। पिछले महीने भी ऐसी ही खबरें आई थी कि vicky kaushal और कटरीना कैफ जल्द ही शादी करने वाले हैं और अब दोनों की सगाई को लेकर बात बॉलीवुड गलियारों में फैल चुकी है, जबकि ना कटरीना और ना ही विक्की ने अभी इस पर कोई रिएक्शन दिया है। लेकिन हाल ही में की team ने इस पर खुलकर बात की है। एक इंटरव्यू में कटरीना की team के spokesperson ने इस बात को पूरी तरह से सिर्फ एक अफवाह बताते हुए खुलासा किया है कि उनकी कोई सगाई नहीं हुई है, बल्कि कैटरीना जल्द ही tiger 3 की शूटिंग के लिए रूस रवाना होने वाली हैं। भले ही कटरीना इस बात को नकार रही हों, लेकिन दोनों के बारे में कहा जाता रहा है कि दोनों अपने रिश्ते को लेकर काफी सीरियस हैं। कई बार विक्की को कटरीना के घर के बाहर भी देखा गया है। बता दें कि विक्की ने साल 2019 में एक award show के दौरान कटरीना को मजाक ही मजाक में प्रपोज तक कर डाला था कि मुझसे शादी करोगी। हालांकि उस वक्त कटरीना ने मना किया था, लेकिन तभी से कयास लगाए जा रहे हैं कि ये जोड़ी एक दूसरे को डेट कर रही है। वहीं हाल ही में shershaah की स्पेशल स्क्रीनिंग पर दोनों को साथ देखा गया। दोनों कैमरे के सामने बच रहे थे। इसके अलावा दोनों के relationship को कंफर्म सोनम कपूर के भाई harshwardhan kapoor ने भी किया था। उन्होंने कहा था कि vicky kaushal और कटरीना कैफ साथ हैं और ये बात सही है। खैर, सच्चाई क्या है ये तो समय आने पर ही पता चल जाएगा, लेकिन तब तक फैंस के बीच इसे लेकर कश्मकश जरूर रहने वाली है। इनके वर्क फ्रंट की बात करें तो कटरीना कैफ सलमान खान के साथ tiger 3 में भी अहम किरदार में नजर आएंगी, जिसकी शूटिंग रूस में होने वाली है। वहीं विक्की की बात करें तो actor the immortal ashwathama, Sam Bahadur और udham singh में दिखाई देने वाले हैं। News Tak ब्यूरो।